हेलो गाइस, तो ये इन्फॉर्मेशन है उन लोगों के लिए जिनके पास Smartphone नहीं है लेकिन वो upi से पेमेंट करना चाहते हैं। आपको किसी को भी पैसे देने हो या किसी से पैसे मंगवाने हो तो upi एक बहुत ही कन्वीनियंट टूल है। लेकिन upi के लिए आपके पास एक Smartphone होना चाहिए या फिर इंटरनेट कनेक्शन भी होना चाहिए और साथ में आपके पास एक स्पेशल एप्लीकेशन भी होना चाहिए। तो आरबीआई की तरफ से एक नई सर्विस लॉन्च हुई है जिसमें अगर आपके पास एक हाईटेक Mobile Phone नहीं है, यानी कि एक Smartphone नहीं है, एक ऑर्डिनरी फ़ोन है कीपैड वाला, तो उससे भी आप upi पेमेंट कर सकते हैं। तो ऑर्डिनरी फ़ोन से upi पेमेंट करने के लिए आपके पास है चार तरीके। जो नंबर वन तरीका है वो है IVR, that is interactive voice response, जहाँ पे आप एक यूज़र हैं और एक स्पेसिफाइड नंबर पे कॉल करते हैं, जो भी आपका शायद बैंक का नंबर होगा, और वहाँ पे अपने आप वॉइस के थ्रू, अ, कुछ कमांड्स को आप या फिर कुछ आप वैलिडेशंस के साथ में आगे बढ़ेंगे और आप upi पेमेंट कर पाएंगे। जो दूसरा मेथड है वहाँ पे एक एप्लीकेशन है और ये एप्लीकेशन खास तौर पे इन छोटे फ़ोन्स के लिए बनाया गया है, जो सिंपल फ़ोन होते हैं उनके लिए ये एक एप्लीकेशन होगा, तो उसके थ्रू भी upi पेमेंट होना आसान बात होगी। तीसरा तरीका है, आपको एक स्पेसिफाइड नंबर होगा, उस पर आपको मिस कॉल देनी होगी, सिर्फ मिस कॉल देनी पड़ेगी और आपको अपने आप ही वहाँ से फिर फ़ोन बैक आएगा या कॉल बैक आएगा और फिर आप आगे बढ़ सकते हैं और अपनी upi की पेमेंट कर सकते हैं। और जो लास्ट तरीका है दोस्तों वो है थोड़ा हाईटेक तरीका, जिसका नाम है साउंड बेस्ड पेमेंट्स, जिसमें कि आप नियर फील्ड चार्जेस यूज़ करते हैं। जो भी आपके नियर बाई फ़ोन है उनमें आप अपनी आर एफ आई डी, फ़ोन में जो आर एफ आई डी यूज़ होती है उसके थ्रू भी पेमेंट कर सकते हैं बोल के। तो ये थोड़ी हाईटेक लेवल की चीज़ है और ये भी आप इजीली उन छोटे फ़ोन में कर पाएंगे। तो चार तरीके हैं जिस तरीके से आरबीआई काम कर रहा है। ट्यूसडे को ये सर्विस लॉन्च हो गई है और अब धीरे-धीरे करके इसके लिए भी अवेयरनेस लाई जाएगी। तो ये है एक तरीका जिसमें आप छोटे फ़ोन से, जो कि हाईटेक फ़ोन नहीं है, Smartphone नहीं है, जिसके लिए आपको इंटरनेट की भी आवश्यकता नहीं होगी, और आप इजीली अपनी upi पेमेंट कर पाएंगे। तो छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, अगर आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और बाकी लोगों को भी शेयर करिएगा। हमारे इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।